नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं आर्ट इंडिया न्यूज। मैं हूँ आपके साथ पूजा। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। शिवराज सरकार द्वारा समाधान योजना लाकर बकाया बिलों के भुगतान में राहत प्रदान की गई। आर्ट इंडिया न्यूज की खबर का हुआ असर। आपको बता दें कि पिछले माह की आर्ट इंडिया न्यूज द्वारा बिजली के बिलों को लेकर गरीब परिवारों द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया था और जिला प्रशासन को ज्ञापन के माध्यम से बिल माफी जैसे मुद्दे को उठाया गया था। आर्ट इंडिया न्यूज ने उसका कवरेज कर उसको प्राथमिकता दी, जिसके बाद ही सरकार द्वारा एक समाधान योजना लाकर गरीबों को राहत दी गई एवं पश्चिम क्षेत्र विद्युत सहायक यंत्री मणिशंकर मंदसौर द्वारा मीडिया को बताया गया कि कोरोना काल के चलते जिन लोगों के बिल बकाया चल रहे हैं, उन्हें देखते हुए शिवराज सरकार के द्वारा समाधान योजना लाकर प्रदेश की जनता को राहत प्रदान की गई, जिसके चलते जिन लोगों के एक किलो वाट बिजली कनेक्शन है, समाधान योजना के तहत 100 परसेंट तक योजना का लाभ ले सकते हैं, जिसमें वह अधिकतम बकाया बिल राशि का 60 प्रतिशत हिस्सा भुगतान कर योजना से लाभ लेकर भी 40 प्रतिशत माफ हो जाएगा। वहीं समाधान योजना में दूसरे चरण में बकाया बिल की राशि 75 प्रतिशत तक छह किश्तों में जमा करनी होगी, जिसके तहत 25 प्रतिशत का लाभ बकाया माफ होने पर समाधान योजना का लाभ लिया जा सकता है। साथ ही मणिशंकर द्वारा बताया गया कि योजना के तहत उपभोक्ता इसका लाभ लेने हेतु 31 जनवरी तक अपनी बकाया बिजली का भुगतान बिल विद्युत केंद्र स्टेडियम मार्केट मंदसौर में करें व समाधान योजना का लाभ लें।
देखिए, अगस्त 2020 में की स्थिति में ऐसे घरेलू उपभोक्ता जिसका स्वीकृत भार एक किलो वाट तक था, उसके जो बकाया राशि थे और जो अधिभार राशि थे, दोनों मिला करके उसको हंड्रेड परसेंट उसको आस्थगित किया गया था, जिसको अपन पोस्टपोन्ड बोलते हैं, डेफर्ड बोलते हैं। तो उस राशि को भरवाने हेतु मध्य प्रदेश शासन द्वारा एक योजना लाई गई पिछले मंथ, जिसका नाम दिया समाधान योजना। और इस योजना में शासन ने कंज्यूमर्स को दो विकल्प दिए हैं। पहला विकल्प अगर वो चूज करता है तो उसकी जो राशि जो आस्थगित की गई थी उसमें जो एरियर राशि है उसका 40 परसेंट माफ़ हो रहा है पहला विकल्प सेलेक्ट करने पर, और जो सरचार्ज जिसको अपन अधिभार राशि बोलते हैं या लोकल भाषा में ब्याज की राशि बोलते हैं, वो 100 परसेंट माफ़ हो रहा है। अगर कंज्यूमर्स के द्वारा दूसरे विकल्प का चयन किया जाता है तो उसमें जो उसकी एरियर राशि है 25 परसेंट माफ़ हो रहा है, और सरचार्ज की राशि जो है जिसको अधिभार बोलते हैं अपन, वो 100 परसेंट माफ़ हो रहा है।
और इसको छः समान किस्तों में इसको भरना है। ये भी थोड़ा सा जान लें आप लोग कि छः समान किस्तों में ही भरना, ऐसा नहीं कि कंज्यूमर दूसरा विकल्प सेलेक्ट कर ले और बोले मैं एक में साल में भरूंगा या आठ किस्त में भरूंगा या दस किस्त में या तीन किस्त में, नहीं, छः किस्त हैं, छः समान किस्तों में उसकी राशि को बांट दी जाएगी एरियर राशि को, और उसका जो सेवेंटी फाइव परसेंट जिसको भरना है उसको छः समान किस्तों में बांट करके और उसको छः समान किस्तों में उसको भरना है।
मंदसौर से इलियास कादरी की रिपोर्ट।